दोस्तों, आप सभी के फ़ोन में जो power button है, ये बटन तो ज़रूर से होता है, ठीक है? जिस बटन का इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन को आमतौर पर स्विच ऑफ करते हैं, स्विच ऑन करते हैं, या फिर आप अपने फ़ोन की स्क्रीन को ऑन करते होंगे, ऑफ करते होंगे, यही दो तीन जो काम है हम अपने फ़ोन के power button से कर पाते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को आपके फ़ोन में जो power button है, इस बटन की एक ऐसी खुफिया ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं, जिस ट्रिक के बारे में आप में से 99% लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता होगा। और यकीन मानिए ये जो ट्रिक है आप सभी को पसंद भी आएगी और ये ट्रिक आप सभी के हमेशा काम में भी आने वाला है। और जब इस ट्रिक के बारे में आप अपने किसी भी दोस्त को बताएंगे, दिखाएंगे ना, तो वो भी आपसे कहेगा कि प्लीज भाई मेरे फोन के power button में भी ये जो सेटिंग है, ये जो ट्रिक है वो कर दे। दोस्तों, हमारे फ़ोन में जो power button होता है ना, इस बटन के अंदर जो मोबाइल कंपनियां होती हैं वो काफ़ी सारे ट्रिक छुपा देती हैं, लेकिन इसके बारे में हमें नहीं बताती। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को उन्हीं में से एक ऐसी ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं जो ट्रिक आप सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो ऐसे में अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी ट्रिक है तो चलिए अब करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, इसके बगल में आपको घंटी के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आप सभी को सेट कर लेना है। वीडियो के कमेंट में जाके आप सभी को छोटा सा कमेंट भी लिख देना है, तो कमेंट में आप सभी को लिख देना है पावर ट्रिक, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर आपको पावर लिख देना है, उसके बाद यहाँ पर आपको ट्रिक लिख के सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप ये लिख के सेंड करते हैं तो चलिए मैं आपको इस ट्रिक के बारे में बता देता हूँ। तो ऐसे में अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके फोन में जो power button है इस बटन की कौन सी ट्रिक है, तो चलिए सबसे पहले मैं आप सभी को ये जो ट्रिक है दिखा देता हूं। उसके बाद मैं आपको बता दूंगा कि कैसे ये जो ट्रिक है आप भी अपने फोन के power button में कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं अपने फोन के स्क्रीन को यहाँ पर बंद कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे फोन की जो स्क्रीन है यहाँ पर बंद हो गई है। अब दोस्तों मान के चलिए आप गाड़ी में ट्रेवल कर रहे हैं या फिर बाइक पे ट्रेवल कर रहे हैं या फिर कार में ट्रेवल कर रहे हैं, ठीक है, या फिर आप रोड पे ऐसे ही घूम रहे हैं, ठीक है, और आपको किसी को कॉल करना होगा तो ऐसे में आप सभी को अपनी स्क्रीन को खोलना पड़ता है, पासवर्ड डालना पड़ता है और कॉन्टैक्ट में जाके तब जाके आपसे कॉल कर पाते होंगे। लेकिन दोस्तों आप अपने फोन के power button को दबा के आप किसी के भी नाम को बोल के आप उसे कॉल लगा सकते हैं। अब कैसे करेंगे चलिए मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले आप सभी के फोन में जो power button है इस बटन को यहां पर आप सभी को दो बार दबाना है और यहां पर आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा कॉल नील। तो यहां पर आप देख सकते हैं जैसे मैंने यहां पर इस बंदे का नाम बोला तो यहां पर इस बंदे को कॉल जो है लग चुका है। तो इस तरीके से आप अपने फोन के power button में ये जो ट्रिक है कर सकते हैं। अब कैसे करेंगे चलिए मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों ये जो ट्रिक है इस ट्रिक को करने के लिए आप सभी को अपने फोन में एक छोटी सी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन का जो लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहां से आपसे डाउनलोड कर लीजिएगा। अब डाउनलोड करके जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा रुकना है और यहाँ पर ऐसे आपको स्क्रीन में ले आना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर ये जो तीन वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आप सभी को इसे एक सेकंड पे सेलेक्ट कर देना, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना। उसके बाद दोस्तों जब भी आप अपने फोन में यहाँ पर ये जो power button है, जब भी आपका फोन का स्क्रीन बंद होगा और आप अपने फोन के power button को दो बार दबाएंगे ना तो आपके फोन में ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों जब भी आप किसी का भी नाम बोलेंगे तो उसी तरीके से आप किसी को भी बोल के उसका नाम बोल के कॉल लगा सकते हैं। तो काफी इंपॉर्टेंट ये जो एप्लीकेशन है, काफी अच्छी ट्रिक है, यूज करके देखिए आपके काफी काम आएगा। Thank you.